केलो प्रेंज कैसे हो आप सब अडिला डिए भाई यूट्यूप चैनल में आपका स्वाथत है प्रेंज आज मैं आपके साथ स्टे़र करने वाली हूँ चालकुल पिलोफ मासक को Blut people can apply सही तरीका क्या है यह बताने वाली हूं तो वीडियो एन तक जरूर देखे और अगर आपको मेरे वीडियो थोड़ा सा भी helpful हो तो प्लीज मेरी वीडियो को like करें और शेयर करें अभी तक आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब ने किया है तो सबस्क्राइब करें विडियो बनाने में तो फ्रेंस साथ में भंजे अच्छा रिसपंस पहर भंजा एक बनाने में तो फ्रेंस आज मैं आपके साथ Pgebot पीलोग मार्स का वीडियो लेके आई हुँ लेकिन ये वह जेल फॉर्म में था और एक क्रीम मार्स में है फ्रेंस कही बार क्या होता है कि आपको चारकूल पीलोग मार्स को इसतमा करने का सही तरिका क्या है वह बताने वाली हुँ तो मेरे साथ वीडियो में चुड़े रहे ए बंबू चार्पर वाइटनिंग एंटी ब्लेक हैर्स मास्ट क्रीम है मैंने इसे पहले पेच्ट टेस्ट किया था मैं आपको बता दू कि अगर आपकी स्कीन कोई भी हो चाहे ओईली हो ड्राइ हो नॉर्मल हो सेंसिटीव हो जो भी स्कीन हो आपको भी प्रोडक्ट अपने फेस पर इस्तमाग करने से पहले एक पेश्टेज जरू करें आपकी स्कीन ओईली है या फिर आपकी स्कीन ड्राइ है तो भी आजकल तो सबी स्कीन वालों को छोटे-छोटे वाइट हैट्स और ब्लैक हैट्स के प्राप्लम होती ही है तो आपको चाहोई पोनरहें में एक भार यूज कर सकते और चाहें हैं quickalo करने से पहले हमारे skin को clean करना बहुत ही जरूर है तो clean आप किसे कर सकते हो तो clean करने के लिए आप चाहो तो आप face wash का यूज़ कर सकते हो आप चाहो तो आप cleansing wipes का भी इस्तमाल कर सकते हो अगर आपके पास cleansing milk है तो आप उससे भी अपने face को clean कर सकते हो तो आप उससे भी अपने face को clean कर सकते ह है जो मैं अपने फेस को क्लिंग करने के लिए इस्तामाल करूंगी पेजनी मिल्क से 2-3 मीनिक तक हलकी हाथों से मसाज करें हुआ है यह फेस को अच्छे से अइई करने के बाद आपको चारफर माक्स एपलाइ करने से पहले आपकी फेस पर स्टीम लेने से क्या होता है तो स्टीम लेने के करें सारे बेनफिट है उसे जब तो यह में इस यह इसे उसे छे सो अफ़ेशने हमायघता है रवी निकल जाता है तीस आपको कैसे लहनी एकशसे लेनी सपर कि अपने सेव्सरों को को सपरों करने स्टीब सकते हो अगर आप उसी को आपको अपकी के अपने फेस पर स्टीम लूँगी फ्रेंस स्टीम लेने के बाद फेस को ड्राई कर लिज्ये फ्रेंस अगर आप पहली बर चार कुर्पी लगमाक्स अपने फेस पर अटाई कर रहे हो तो आपको अपने आईब्रोस पर पेट्रोल लिब जैली एपलाई कर देनी है इससे क्या होगा अगर चार कुर्पी लगमाक्स गलती से आपके आईब्रोस पर लग गया तो भी कोई प्राब्लम नहीं होगी फ्रेंस अगर आपके फेस पर छोटे छोटे अगर फेस्चल हैर है तो अगर आपके जो फेस्चल हैर है वो अगर नीचे की साइड होगे तो आपको आपके जो फेस्चल है है जिस डारेक्शन में है आपको उसी डारेक्शन में पिलोप मास्ट को एपलाई करना है क्रिम बेज में है तो यह बहुत ही स्मूध और सॉप्ट है अपने नोस और लीब्स आइब्रोस आइस उनको बचा कर ही एपलाई करे प्रेस लेयर आपको ना ज्यादा मूटा ना पतला अपले गरना है प्रेस लेयर है वो आपको इक्वल ही लगाना है चार्कुल क्या काम करता है तो चार्कुल स्कीन को डल होने से बचाता है और स्कीन को नेच्रल तरीके से ग्लोइंग बढ़नाने में हेल्प करता है आज कल बाजार में चार्कुल के बहुत सारे प्रोडक्ट एवेलेबल है चार्कुल पिलोप माक्स ओयली स्कीन वालों को काफी हद तक सूट करता है क्योंकि गर्मी का मौसम सुरू हो चुका है और ओयली स्कीन वालों को गर्मी के मौसम में बहुत ही दिक्कत होती है चार्कुल स्कीन में से जो एक्स्ट्रा ओयल निकलता है उसे कंट्रोल करने में हेल्प करता है और ब्लैक हैर्स और वाइट हैर्स को लिमूग करने में भी हेल्प करता है इसलिए मैं गर्मी के मौसम में सब्ता में एक बार चार्कुल पिलोक माक्स अपने फेस पर इस्तामाल करती हूं क्योंकि मेरी भी oily skin है और मुझे भी black hairs, white hairs की बहुत ही problem होती है गर्म्यों के मौसम में तो अगर आप charcoal pillow of marks ट्राइ करना चाते हैं first time तो आप छोटा पाउच ही खरीदे फिर अगर charcoal pillow of marks अगर आपको suit करता है तो ये आप उसका बड़ा package खरीदे फ्रेंस मैंने pillow of marks को अच्छे से apply कर दिया है आप देख सकते हो अब इसे सुखने के लिए छोड़ देते हैं 20 या 25 मिर तक जब तक पूरा सुख जाए तभी इसको हम pillow of करेंगे pillow of marks apply करते वक्त अगर आपको pain हो या फिर आपको irritation हो एलर्जी हो या फिर आपको जलन हो तो आप उसको तुरंद हे रिमू कर दिजे हो सकता है कि वो आपको suit ना करें लेकिन आपको pillow of marks apply करने से पहले एक face test करना जरूरी है face test करने के पाद ही आप अपने face पर pillow of mask को apply करें मेरे pillow marks अच्छे से सुख गया है और आप भी अपना pillow of marks ça nゃहीं इट कैसे देखे तो देखने के लिए आप अपने हांथों को pillow of mark के उपर लगाए मेरा pillow mark अच्छे से सुख गया है अब आपको इसे निकालना कैसे तो अगर आपने इसे उपर की साइड लगाया है तो आपको उपर से ही निकारना है अगर आपने नीचे से लगाया है तो फिर आपको नीचे से इसको नीचे से उपर की तरफ खेचना है दीरे दीरे से निकाले झाल झाल फ्रेंस फिलॉप मार्क्स अच्छे से रिमूव हो चुका है और जो कुछ कुछ फिलॉप मार्क्स लगा हुआ होता है उसे आप कॉटन की हेल्फ से अगर निकालोगे तो वो आराम से निकल जाएगा आप मेरा ये पिलॉप मार्क्स देख सकते हो और जो वाइट हैर्स जो निकले है वो भी आप देख सकते हो अब आपको क्या करना है पिलॉप मार्क को रिमू करने के बाद आपको थोड़े गुन गुने पानी से अपने फेस को वाश कर लेना है तो मैं अपने फेस को गुन गुने पानी से वाश करके आपको बताती हूँ प्रेंस मैंने अपने फेस को गुनकुने पारी से वास कर लिया है आप देख सकते हो मेरी स्किन पहरे से ज्यादा ग्लोईंग और वाइटनिंग सच में लग रही है और जो वाइट हैर्स चोटे छोटे थे जो ब्लैक हैर्स वो भी रूमियू हो चुके है तो आपको कोई भी अच्छी कमपनी का मॉस्ट्राइजर्स क्रीम अपनी चेहर पर एप्लाइ कर लेना है फ्रेंस चार्कॉर फिलप मास्क को इस्तवाल करने का तरीका मेरे आपको कैसा लगा वह आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना अगर आपके भी मेरी तरह ओयर स्किन है या फिर आपको ब्लैंक हैर से वाईट हैर्स की प्रवब्लम है तो आप एक बार चार्कॉर फिलॉप मास्क जरूर इस्तवाल करें और आपका एक्पिरेंस मेरे साथ जरूर स्ययार करें वीडियो अगर आपको चलगा हो तो प्लिस वीडियो को लास्ट में एक लाइक जरूर कर देना